टड़ी, स्टार्ट महरे इन मार्ग दर्शिकाओं की सीमा के अंतरगत आने वाले कार्जियों जिनके लिए सांसदों ने अपनी अनुसंसा दी है कि तकनीकी एवं प्रसासनिक स्विकृती शंबंधित राजियों में शामानी विभागिये प्रक्रियाओं के अनुरूश की जाएगी कार्यों को जिला कलेक्टर द्वारा जिले की सरकारी एजेंशियों के माध्यम से कार्या लुइत कराया जाएगा इस योजना के अंतरगत किये जाने वाले कार्य मुख रूप से पड़ी शंपत्ती स्रीजन स्वरूप के होंगे तथा शामग्री उपकरन आदी की खरीद अथवा राजश्व खर्च की अनुमती नहीं दी जानी चाहिए इस कार्य इस तरह के होने चाहिए जो काम के एक अधवा दो मौसमों में पूरे हो सकते हों तथा जिन से चिकाऊ स्वरूप की पड़ी शंपत्तियां स्रीजित होती हों योजना के तार अस्थानिय अनुभूत आवशक्ताओं के आधार पर छोटे छोटे विकास कार्जों का चयन किया जाना है और उनकी सेफारिस की जानी है सुझाये गए परतेक कार्ज की लागत दस लाख रुप्य से अधिक नहीं होनी चाहिए सुझाव के अनुसार लिये जाने वाले कार्ज जिला योजना विसेश कर नियूंतम आवशक्ता कार्ज करम के तहथ आने वाले कार्जों की श्रेनी के होने चाहिए इस योजना के अंतरगत कारियों के बारे में सुझाव प्राप्ट करने के लिए जिला कलेक्टरों द्वारा सांसदों से लिखित सुझाव मांगे जाने चाहिए अथ्वा अपने जिले के सभी सांसदों के साथ वित्य वर्ष की पहली तिमाही में एक बैठक बुलाई जानी चाहिए ऐसे मामलों में जहां संसंद ये चुनाओ शेत्र एक से अधिक जिले तक फैला हुआ है संबंदित, सांसद, राजी योजना विभाग तथा जिला कलेक्टरों को इन मार्ग दर्षिकाओं में उल्लिखित शमक्र शिमाओं के भीतर उनके जिलों में कार्जों की प्राथ मिक्ता का उल्लेख कर सकते हैं इन मार्ग दर्षिकाओं के आलोक में संसर सदस्यों द्वारा सुझाये गए कार्जों की संविक्षा करने के पश्चाथ जिला कलेक्टरों द्वारा योजना के अंतरगत इन्हें विचारार्थ एवं जिला योजनाओं तथा जिलों में चल रहे केंद्रिये प्रायोजित वक केंदरिये छेत्र कार्ज क्रमों में योजना के अंतरगत प्राथमिक्ता दरसाने वाले कार्जों को सूची बद्ध किया जाना चाहिए। करते हुए प्राकलन तैयार करने तथा तकनी की बैवहार्टा और स्विकृतियों के लिए पंचायती राज संस्थाओं जिला ग्रामिन विकास एजेंसियों सहरी अस्थानिय निकायों अन्य जिला अस्तरिय विकास विभागों आदि को सामिल किया जाएगा। जिला कलक्चरों द्वारा योजना के अंतरगत संसदों ज्वारा सुझाये गए कार्जों की सूची इस प्रकार निर्धारित करने के पस्चात या सुनिशित क्या जाना चाहिए। जिले में संबंधित विभागों संगठनों के विचार आर्थ भेजा जाए। कलेक्चर राजी योजना विभागों की मारफत विविन्य विभागों संगठनों में कार्ज के लिए विभाजन के व्यवरों और भारत सरकार के संबंधित लेखा सिर्ष के अंतरगत किये गए खर्च के बारे में भी सुचित करेंगे। यदि जिला कलेक्टर उलिखित रूप से सांसादों द्वारा सुझाए कार्जों की सुचि में किसी कार्ज पर विचार कर उसका कार्जा न्वन्य सुनश्चित करने की स्थिती में नहीं है तो उनके द्वारा यथा शिगर राज्य योजना विभाग को उसकी आवस्षक्त के बारे में रिपोर्ट दे अध्यक्ष महोदय भारत सरकार के सभी देशों के साथ सांती और मैत्री की नीती का अनुसरन करता रहा है और ऐसे अवसरों पर जब भी यह आसा हुई कि हम सांती अस्थापना के हेतु कुछ कर सकते हैं हमारे देश ने जिमेदारियों को उठाने में कोई संकोच नहीं किया कोरिया में मेरी सरकार ने सत्रस्थ राश्ट्रिय प्रत्यावर्तन आयोग की अध्यक्षता स्विकार की और युद्ध बंदियों के भविश्य के संबंध में अंतिम निर्ने होने तक उनकी देखवाल के लिए संदक्षन सेना वहां भेजी दुर्भाग्यवस विराम संधी समझोते में सुझाई गई पधती के अनुसार कार्यवाही नहीं की जा सकी जिसके कारण एक कठिन इस्थिती पैदा हो गई कुछ दिनों में ही आयोग अपना काम समाप कर देगा और संदक्षन सेना अब धीरे धीरे भारत वापस आ रही है कोरिया में प्रमुक विवाद ग्रस्त प्रस्नों का अभी तक निप्टारा नहीं हुआ है मुझे पूर्ण आसा है कि संजुक्त रास्त्र शंग की महासभा में अथवा कहीं और इन अवश्यक मामलों को सुलजाने का सिग्र ही प्रयत्न किया जाएगा आप सबकी ओर से और अपनी ओर से मैं कोरिया में ततस्त रास्त्रिय प्रत्यावर्तन आयोग में अपने प्रतिनीध्यों और संदक्षन सेना के अधिकारियों तथा सिपाहियों की इस बात के लिए प्रसंसाख करना चाहूंगा कि उन्होंने एक कथिन और नाजुक काम को बड़ी योग्यता तथा निश्पक्षता के साथ निभाया विदेशियों से भारत के संबंध मैत्रिपुर्ण बने रहे यद्यपी कभी कभी गलत फैमियां पैदा हो जाती है इस समय मेरी सरकार के प्रतिनिधी चीनी गंतंत्र की सरकार से तिबबत के संबंध में सामान्य हिट के विविन मामलों पर वाचित कर रहे हैं मुझे पूरी आसा है कि इस बाचित के परिनाम सरूप सभी विशिष्ट समस्याओं के बारे में समझाता हो सकेगा सोवियत संग और कई अन्य देशों से हमारी व्यापारिक संधियां होई हैं पिछले वर्ष हमारे परधान मंत्री पाकिस्तान के परधान मंत्री से मिले ये मुलाकातें मैच्री पूर्ण थी और इनके पलस्वरूप दोनों देशों के बीच कई एक विवादा ग्रस्त मामलों के बारे में जो बहुत दिनों से चले आ रहे थे पारस्परिक सद्भावना पैदा हो सकी इस दिशा में हम कुछ आगे बढ़े थे पर दुर्भागे से कुछ ऐसी घटनाएं घटी हैं जिनके कारण प्रगती में रुकावटें पर रही हैं मुझे खुशी है कि मेरी सरकार और स्री लंका की सरकार के बीच में स्री लंका के भारतिये प्रवासियों के प्रस्न पर समझाता हो गया है इस समझाते द्वारा उक्त समस्या का अंतिम रूप से निवचारा नहीं होता परंतु उस दिशा में यह पहला कदम है और समस्या के हल के लिए गंभीर प्रियास है इसलिए मैं इसका स्वागत करता हूँ अपने परोसी राष्ट्रों स्रिलंका तथा बर्मा से जिनके साथ हमारे भगौली की ही नहीं बलकि चीरकाल से सांस्क्रितिक संबंध भी हैं मैं त्रिपूर्ण संबंध को उन्नत करने का मेरी सरकार सतत प्रियत्म करती रही है अपने परोसी राष्ट्रों से जिनके सांस्क्रिक सांस्क्रिक सांस्क्रिक